Hare Krishna, राधे राधे, कैसे हैं आप सब लोग? आशा करता हूँ सब लोग ठीक होंगे। आज के इस वाले video में मैं आप सभी के साथ में जो मैंने golden कलर का बेस बनाया था ड्रेस का, उसके उसके ऊपर डेकोरेशन करके एक ऐसी ड्रेस बनाना बताऊँगा। बहुत ही आसानी से आप बना सकते हैं और मार्केट में अगर आप ये इसी वाली पोशाक देखने जाएँगे तो आपको बहुत ही ज़्यादा कॉस्टली मिलेगी। पर अगर आप घर पे बना के तैयार करेंगे तो बहुत ही कम पैसों में आपकी ये एकदम हेवी सी पोशाक बन के तैयार हो जाएँगे। तो देखते हैं ये वाली पोशाक हम लोग कैसे बना सकते हैं। इस ड्रेस को बनाने के लिए मुझे चाहिए ये बेस। बेस का video हमने पहले बनाना देखा है, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। यहाँ पे मुझे चाहिए कुछ फ्लावर्स जो कि मैंने खुद से बनाए हुए हैं। इसके लिए हमें चाहिए एक नेट का फैब्रिक जिसका कि मेजरमेंट है 20 बाय साढ़े पाँच इंच का, यानी कि 20 लंबाई में और साढ़े पाँच इंच चौड़ाई में है। ये वाला मैंने थोड़ा फैब्रिक बड़ा लिया है बिकॉज मुझे थोड़े से बड़े फ्लावर बना के तैयार करने थे। अगर आपको छोटे फ्लावर्स बनाने हैं तो आप फैब्रिक थोड़ा कम लीजिए, फ्लावर जो है अपने आप छोटे बन जाएंगे, ठीक है। अभी मुझे इसके ऊपर क्या करना है, इसको ऐसे बीच में से मोड़ देना है और फिर इसके ऊपर जो है हमें ट्विस्ट करते जाना है। पहले तो हमें सबसे पहले इसको इस टाइप से मोड़ देना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं किस टाइप से मोड़ रहा हूँ ऐसे, और यहाँ पे हमें गोल गोल घुमाते जाना है इस वाले फैब्रिक को जब तक हम लोग यहाँ पे यह ये वाले कोने तक ना पहुँच जाए। फिर सुई और धागा लेके हमें यहाँ पे एकदम मिडल में से इसको सिल देना है और फिर ये वाला जो हिस्सा है यहाँ पे इसको इस टाइप से ऐसे ट्विस्ट करते हुए गोल घुमाते जाना है, ठीक है। तो इसको इस टाइप से गोल घुमाते जाना है। फिर से हमें यहाँ पे ट्विस्ट करके यहाँ पे गोल घुमाते जाना है। सेम आपको प्रोसेस करना है यहाँ पे, और फिर जैसे जैसे आप इसको घुमाएंगे वैसे वैसे आपको टाके लगाते जाना है, जिससे कि क्या होगा आपका फ्लावर जो है अच्छे से बैठ जाएगा और हाथों से छूटेगा नहीं। छूटेगा तो क्या होगा, फिर से आपको गोल घुमाते बैठना पड़ेगा। इस ऐसे इसको हर एक प्लीट को जो है हमें, यानी कि जो पेटल्स जो है इसको हमें ट्विस्ट करते हुए ही बनाना है। देख सकते हैं आप लोग, बहुत ही आसान वे है। एक नॉर्मल पट्टी से आपको फ्लावर बना सकते हैं। तो इसी टाइप से इसको जो है हमें टाके लगाते जाना है इस टाइप से, और भी मैं इसको राउंड राउंड घुमाते जाऊंगा ऐसे। और फिर हम इसके ऊपर टाके लगाते जाएंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत ही आसान वे में मैं आपको बता रहा हूँ।
इस टाइप में आप golden कलर के भी मतलब कि टिश्यू रिबन का इस्तेमाल करके या फिर वेलवेट रिबन का इस्तेमाल करके भी फ्लावर्स बना सकते हैं। अगर आप चाहते हैं तो इसके अंदर रेड कलर के आप लोग सेटिन रिबन से भी फ्लावर्स बना सकते हैं। तो आपको सेम प्रोसेस फॉलो करते हुए यहाँ पे फ्लावर्स जो है वो बना लेने हैं। अगर आपको ये इसमें दिक्कत जाता है तो आपको YouTube पे बहुत सारे ट्यूटोरियल्स मिल जाएंगे इस फ्लावर से रिलेटेड, तो आप वो भी चेक कर सकते हैं। आप सैटिन रिबन रोज़ फ्लावर डालेंगे तो आपको बहुत ही आसानी से चार पांच वीडियोस मिल जाएंगे जिसके अंदर बहुत अच्छे से आपको एक्सप्लेन करके बताया हुआ हो सकता है यहाँ पे। तो नेट का भी हमने उसी टाइप में कुछ बनाने की कोशिश की है। हमें पूरा नीचे से टाके लगा के यहाँ पे नॉट लगा देना है और इसका जो शेंडी है उसको भी हमें कट कर देना है। और ये आप देख सकते हैं हमारा फ्लावर जो है बनके तैयार हो गया। इस टाइप से मुझे टोटल आठ फ्लावर्स बनाने हैं और इसके अंदर डेकोरेशन के लिए मुझे आप चाहे तो इसके ऊपर ऐसे डॉट डॉट चिपका सकते हैं, जो स्टोन आते हैं अलग अलग वैरायटी में golden कलर के वो वाले, पर मुझे उतना अच्छा नहीं लग रहा था। एकदम सिंपल वे में फ्लावर का लुक ख़राब नहीं होता है, वैसे फ्लावर का लुक ख़राब हो जाता है जिसके ऊपर हम स्टोन्स चिपकाते हैं। तो टोटल यहाँ पे मैंने पहले से सात फूल बना के रखे थे, मेरा ये आठवां फूल बन गया है। उसके बाद में मुझे चाहिए ऐसे golden कलर के फ्लावर्स। अगर आपके पास ऐसे फ्लावर्स नहीं है तो आप टिश्यू रिबन से यानी कि golden कलर की रिबन से इस सेम रोजेस क्राफ्ट कर सकते हैं। फिर हमें जो है एक रेड फ्लावर, एक golden फ्लावर, एक रेड फ्लावर, एक golden फ्लावर, इस सीरीज में पूरे फ्लावर जो है राउंड में रख लेनी है ताकि आपको अंदाज़ा लग जाए आपको कितने फ्लावर्स चाहिए। और चार फ्लावर्स मैं ऐसे बीच में रखने वाला हूँ जिससे कि इस ड्रेस का लुक काफ़ी औसम लगने वाला है। अभी मैं ये जो रेड कलर के फ्लावर्स है वहाँ से ऊपर वाले हिस्से तक स्टोन चेन चिपकाने वाला हूँ और golden कलर से फ्लावर से ऊपर तक मैं गोटा पट्टी चिपकाने वाला हूँ। तो सबसे पहले हम गोटा पट्टी चिपका लेते हैं। एक एक करके हम लोग जो है golden कलर के फ्लावर से ऊपर से ऊपर की साइड में गोटा पट्टी चिपका ले, लेते हैं। तो आ, मेरे पास ये वाइट कलर की गोटा पट्टी है, यानी कि इसका बॉर्डर जो है वाइट है, अंदर साइड से golden है, तो इसका लुक काफ़ी एकदम सूदिंग और एकदम बोल सकते हैं कि सोबर लुक जैसे बोल सकते हैं वो आता है। तो आप हो सके तो इसी को ट्राई कीजिए। उसके बाद में हम लोग एक जो स्टोन चेन वाला जो है हमें वो भी ऐड करना है, जिससे कि ये ड्रेस का और भी ज़्यादा थोड़ी सी हेवी लगेगी। इसके अंदर आप कोई भी रेडीमेड पैचेस भी चिपका सकते हैं, जिससे कि इसका लुक और भी बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लगेगा। पर मेरे पास अवेलेबल थे, पर मैं नहीं चिपकाने वाला हूँ। बिकॉज़ आप लोग बोलोगे भैया ये बना के नहीं दिखाया आपने, दिखाया नहीं और आप चिपका रहे, आपको मिल जाता है, हमें नहीं मिलता। इस वजह से जो मटेरियल इजीली मिल जाएगा वही मैं यूज़ कर रहा हूँ। तो यहाँ पे एक लेयर मैंने स्टोन चेन की लगा दी, मुझे थोड़ा सा सोना लग रहा था, इस वजह से मैंने और एक लेयर जो है स्टोन चेन की लगाने का डिसाइड किया है। तो डबल लेयर में मैं स्टोन चेन यहाँ पे चिपकाने वाला हूँ, क्योंकि मेरे पास स्टोन चेन जो है बारीक में है थोड़ी सी। तो यहाँ पे जो है दोनों को हमें यहाँ पे ऐसे करके चिपका लेना है। तो आप यहाँ पे golden फ्लावर्स थोड़े से रख ले ताकि आपको अंदाज़ा लग जाए। और जो हमारे रेड फ्लावर्स जहाँ पे आएँगे उसके ऊपर हमें ये वाले स्टोन्स चिपकाने हैं। तो कट करते टाइम पे मैंने ऐसे कट किए हैं कि थोड़े से ऊपर साइड में आ जाए, नीचे साइड में थोड़े से कम ही रहे, बिकॉज ये हमारे रेड फ्लावर्स से छिप ही जाएँगे तो थोड़ी सी चेन वेस्ट हो जाएँगे, तो थोड़ी सी बच जाएगी हमारी चेन। तो लगभग मैंने, मेरे पास तो बंडल ही है स्टोन चेन का, पर आपको अगर मैं बताऊँ तो अंदाजे से इसके अंदर दो से तीन मीटर स्टोन चेन लग जाती है। यहाँ पे आप ये वाली स्टोन चेन भी ऐसे रखना है हमें डबल में इस टाइप से, और आपको यहाँ पे इसको भी मैंने तो कट करके ही रखा है, अगर आपने कट नहीं किया होगा तो आप यहाँ से कट कर सकते हैं। और इसी टाइप में पूरे इसके अंदर हमें ऐसे ही जो है स्टोन चेन लगाते जाना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं एक एक करके जो है स्टोन चेन्स जो है वही गुलाब के फ्लावर्स मैंने इस वजह से यहाँ पे ऐसे ही रखे हैं बिकॉज मुझे थोड़ा सा अंदाज़ा लग जाए हमें चिपकाना कहाँ पे है, मतलब कि थोड़ा सा अंदाज़ा रहता है मार्किंग की तरह, इस वजह से। तो यहाँ पे मैंने पूरे जो है स्टोन्स चिपका लिए हैं, चेन्स चिपका ली है और लेसेस भी चिपका ली है। अभी हमें जो है फ्लावर्स को इसके ऊपर चिपकाना है, तो ग्लू की मदद से सबसे पहले तो मैं ये golden कलर का फ्लावर इस टाइप से चिपकाऊंगा और फिर यहाँ पे मैं ये ग्लूगन के हेल्प से ये वाला फ्लावर भी चिपका रहा हूँ। अगर आपके पास ग्लूगन नहीं है तो आप सुई धागे से भी टाके लगा सकते हैं ये फ्लावर्स में, या फिर आप फेविबॉन्ड ग्लू का इस्तेमाल कीजिए, वो भी बहुत ही बढ़िया रहता है ग्लूगन की जगह पे। पर ग्लूगन थोड़ा सा फास्ट वर्क करती है, मतलब कि जल्दी सूख जाता है, तो इस वजह से इसका थोड़ा अच्छा लगता है। तो एक एक फ्लावर हमें अच्छे से इसके ऊपर चिपका देना है, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे। अभी ये जो बीच वाले जो हमारे फ्लावर्स थे चार मैंने रखे हुए हैं, तो वो भी मैं चिपकाऊंगा। तो टोटल golden कलर के फ्लावर्स जो है मैंने एक डजन इस्तेमाल किए हैं, यानी कि बारह फ्लावर्स इस्तेमाल किए, और नॉर्मल वाले फ्लावर्स जो रोजेस है वो आठ इस्तेमाल किए हैं। तो इन चारों को ऐसे हम चिपका देते हैं। अभी ये थोड़ा सा ये फ्लावर्स थोड़े से सूने लग रहे थे, इस वजह से मैंने सोचा एक मेरे पास स्टोन था उसी को मैं ऐसे इसके ऊपर रखते हुए एक एक स्टोन्स जो है इसके ऊपर मैं चिपका दूं, तो जिससे कि इसका लुक काफ़ी अच्छा आएगा।
और गाइज यहाँ पे आप इस ड्रेस को यहीं पे ख़त्म कर सकते हैं। और मेरे पास कुछ पैचेस थे जो कि एक नॉर्मल पैचेस है, वो मैं इसके ऊपर चिपकाने वाला हूँ। अगर आपके पास तो नहीं है तो टोटली आप इसको स्किप कर सकते हैं, क्योंकि आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारी ड्रेस कितनी ही ज़्यादा बढ़िया लग रही है। तो चार पैचेस मैंने यहाँ पे गिन के चिपका लिए हैं। तो यहाँ पे हमारी पोशाक जो है बन के तैयार हो गई है। इसके रिलेटेड हम पगड़ी जो है ज़रूर देखेंगे अगले video में। तो आपको ये वाली हमारी पोशाक कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ में अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो इस टाइप की पोशाक आप Janmashtami, रक्षाबंधन या फिर किसी भी फेस्टिवल पे बना के पहना सकते हैं। बेस का video नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कीजिए, मैं बेस का video का लिंक जो है आपको नीचे दे दूंगा।
अगर आपको ये वाला video पसंद आया होगा तो video को like ज़रूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए और मिलते हैं नेक्स्ट video में। तब तक के लिए आप सभी को मेरी तरफ से Hare Krishna, राधे राधे।